नमस्कार दोस्तों, Techno Silentstudy Channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों, कंप्यूटर साइंस के प्रोजेक्ट्स के रिलेटेड वीडियो अक्सर हम आपके समक्ष लाते रहते हैं, क्योंकि दोस्तों जब भी आप फाइनल ईयर में होगे, अगर आप आईटी में अपना जो करियर बना रहे हैं तो आपको जो हर एक सेम या तो लास्ट ईयर में एक जो प्रोजेक्ट सबमिशन होता है जिसमें आपको कोई एक जो आईटी के रिलेटेड प्रोजेक्ट सबमिशन करना पड़ता है। तो उनमें आज हम बात करेंगे how to make first project in final year student, यानी कि फाइनल ईयर के जो स्टूडेंट है उसको अपना प्रोजेक्ट कंप्लीट बनाना है, बट वो स्टार्ट कैसे करें, तो कैसे वन बाय वन आप अपना प्रोजेक्ट है उसको स्टार्ट करके कंप्लीट कर सकते हैं। तो उसमें हम जैसे बात करें कुछ पॉइंट्स है उसके बारे में बात करेंगे। उनमें दोस्तों जो यहाँ पे मैंने फिफ्थ पॉइंट है वो बताया। दोस्तों आप ये जो फिफ्थ पॉइंट है उसको फॉलो करेंगे तो आप अपना प्रोजेक्ट है वो आसानी से कंप्लीट कर सकते हैं। तो उनमें दोस्तों फर्स्ट पॉइंट रहेगा जिसमें हम बात करेंगे सिलेक्ट अ प्रोजेक्ट टाइप, यानी कि जो प्रोजेक्ट्स का टाइप है वो कैसे आपको सिलेक्ट करना है एंड कैसे उस पर वर्क करना है। उसके बाद जो सेकंड वन पॉइंट हमारा रहेगा वो रहेगा लाइक अ प्रोजेक्ट डेफिनेशन, यानी कि आपको जो प्रोजेक्ट्स की जो डेफिनेशन है उनके कैसे उस पर वर्क करना है तो उसके बारे में हम बात करेंगे। उसके बाद थर्ड वन है वो रहेगा डाउनलोड एंड जो इंस्टॉल software एंड जो आईडी टूल्स, यानी कि कोई भी आप जो प्रोजेक्ट कंप्लीट बना रहे हैं तो उसको कंप्लीट करने के लिए जो भी software की आवश्यकता है तो उसको इसका इंस्टॉल होना आपके जो पीसी या लैपटॉप में आवश्यक है। तो उसके बाद नेक्स्ट हम बात करेंगे fourth one select a database server, यानी कि कोई भी प्रोजेक्ट रहेगा तो उसमें डेटाबेस के साथ ही प्रोजेक्ट्स रहता है, तो कौन सा सर्वर पे आप डेटाबेस बना सकते हैं तो उसके रिलेटेड से वो जो बात करेंगे। उसके बाद लास्ट में जो फिफ्थ वन जो पॉइंट रहेगा वो रहेगा सिलेक्ट अ प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, यानी कि आपको अपने प्रोजेक्ट्स के लिए कोई एक जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है उसको आपको सिलेक्ट करनी पड़ेगी। तो उनमें दोस्तों जैसे ही बात करें जो फर्स्ट पॉइंट, फर्स्ट पॉइंट क्या रहेगा, प्रोजेक्ट्स टाइप्स, यानी कि सबसे पहले आपको अपना जो प्रोजेक्ट्स का टाइप है उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो उनमें फर्स्ट वन आता है वो है वेब एप्लीकेशन, यानी कि ज़्यादातर दोस्तों स्टूडेंट्स है वो वेब एप्लीकेशन है वो कंप्लीट करते हैं, यानी कि एक वेबसाइट से वो बनाते हैं। और दोस्तों वेब एप्लीकेशन से वो ज़्यादातर जो ASP.NET, PHP, Java या तो मान लो कि जो रिएक्ट है तो उसमें कंप्लीट होती है। तो आप एक वेब एप्लीकेशन टाइप प्रोजेक्ट्स बना सकते हैं। उसके अलावा अगर आप वेब एप्लीकेशन या तो कोई एक वेबसाइट नहीं बनाना चाहते तो आप एक जो मोबाइल एप्लीकेशंस बना सकते हैं, क्योंकि दोस्तों जब भी जो एडवांस लेवल के जो प्रोजेक्ट्स होते हैं तो वो सारे जो मोबाइल ऐप के थ्रू होते हैं, क्योंकि अभी जो डिजिटल युग में हम देखें तो यहाँ पे जो मोबाइल्स ऐप है वो ज़्यादातर यूज़ होती है। तो आप एक जो मोबाइल एप्लीकेशन है वो भी कंप्लीट बना सकते हैं। उसके बाद है डेस्कटॉप एप्लीकेशन, यानी कि software एक आप कोई भी डेस्कटॉप का जो software है उसको कंप्लीट कर सकते हैं, जो विदाउट जो इंटरनेट है वो वर्क कर सकते हैं, ऐसा भी आप software है वो बना सकते हैं। तो आप एक कोई मान लो इन्वेंट्री का हो या तो कोई स्टॉक मेंटेन का हो या तो कोई मान लो कोई कैलकुलेशन का हो, तो ऐसा एक आप जो डेस्कटॉप एप्लीकेशन है वो आप software अपने प्रोजेक्ट्स के लिए बना सकते हैं। उसके अलावा एक आप कोई गेमिंग भी बना सकते हैं, उसके अलावा आप मशीन लर्निंग का कोई प्रोजेक्ट है उसको भी आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने जो फिफ्थ कैटेगरीज के जो प्रोजेक्ट्स के टाइप दिए तो उनमें से कोई एक है उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। ज़्यादातर दोस्तों मैक्सिमम स्टूडेंट्स है वो वेब एप्लीकेशन को, को सिलेक्ट करते हैं एंड मोबाइल एप्लीकेशन को सिलेक्ट करते हैं। अगर वो एडवांस लेवल का प्रोजेक्ट है एंड पाइथन या तो कोई ऐसी जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पे काम कर रहा है तो वो मशीन लर्निंग का भी प्रोजेक्ट है उसको चूज़ करता है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात करें तो प्रोजेक्ट्स की डेफिनेशन, यानी कि जब भी सपोज मान लो आपने कोई एक वेब एप्लीकेशन टाइप्स का जो प्रोजेक्ट्स है उसको आपने सिलेक्ट कर लिया, उसके बाद जो उसके लिए एक डेफिनेशन कंप्लीट करनी पड़ेगी, यानी एक डेफिनेशन को सिलेक्ट करना पड़ेगा और उसके बाद उस डेफिनेशन पे वर्क करना पड़ेगा। तो उनमें आपको दोस्तों यहाँ पे देखिए मैंने एक जो एग्जांपल के लिए एक यहाँ पे जो डेफिनेशन दी हुई वो है ऑनलाइन शॉपिंग पोर्टल, यानी कि आप एक कोई जो शॉपिंग पोर्टल है ऐसी आप वेबसाइट है उसको कंप्लीट बना सकते हैं। उसके अलावा कोई सपोज मान लो स्कूल मैनेजमेंट सिस्टम आप ऑनलाइन बना सकते हैं, उसके बाद ऑनलाइन कॉलेज मैनेजमेंट सिस्टम हो या तो हॉस्पिटल मैनेजमेंट सिस्टम हो या तो बस बस टिकट बुकिंग हो या तो रेलवे रिजर्वेशन से का हो या तो मूवी टिकट बुकिंग का हो, तो ऐसी कोई भी एक आप वेब एप्लीकेशन से वो बना सकते हैं। कोई एक आपकी जो पसंदीदा आपको डेफिनेशन है उसको सिलेक्ट कर लेना है। अगर दोस्तों आप कन्फ्यूज है तो आपको हमारी जो Telegram Channel है Techno Silentstudy, जिसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ पे जाके आप बहुत सारे जो प्रोजेक्ट्स है उसके आइडियाज़ एंड प्रोजेक्ट के सोर्स कोड है उसको आप देख सकते हैं। तो आप विजिट कर सकते हैं Telegram Channel Techno Silentstudy, जिसकी लिंक आपको मिलेगी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। उसके बाद दोस्तों बात करें कि software टूल्स, यानी कि आपने एक जो डेफिनेशन है उसको सिलेक्ट कर लिया एंड आपने प्रोजेक्ट्स की कैटेगरी सिलेक्ट कर ली, तो उसके बाद आती है software के बारे में, यानी कि कोई भी प्रोजेक्ट्स आप बनाएँगे तो उसके रिलेटेड आपको उसके जो software है या आईडी टूल्स है उसका इंस्टॉल होना आवश्यक है। तो सपोज मान लो कि आपने जावा का प्रोजेक्ट एग्जांपल के थ्रू आपने जावा का प्रोजेक्ट सिलेक्ट किया है तो आप या तो जे क्रिएटर पे काम कर सकते हैं, वी एस कोड पे काम कर सकते हैं, उसके बाद नेटबीन्स पे काम कर सकते हैं। कोई भी जो जावा का एडिटर हो उनका आप यूज़ प्रोजेक्ट्स को बनाने के लिए, कोड करने के लिए कर सकते हैं एंड डेटाबेस के लिए आप एसक्यूएल सर्वर का यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद सपोज मान लो फॉर एग्जांपल आपने ASP.NET पे अपना प्रोजेक्ट्स बना रहे हैं तो आप विजुअल स्टूडियो या तो विजुअल स्टूडियो कोड या तो कोड एडिटर कोई भी हो और एसक्यूएल सर्वर, तो इतने software है वो आपके जो पीसी है या तो लैपटॉप है उसमें होना आवश्यक है। उसके बाद फॉर एग्जांपल के थ्रू आप पीएचपी बना रहे हैं तो ज़्यादातर जो पीएचपी के प्रोजेक्ट्स होते हैं या तो कोई कोई भी पीएचपी एडिटर्स पे हम वर्क करते हैं या तो विजुअल स्टूडियो कोड पे अपना प्रोजेक्ट्स बनाते हैं, नेटबीन्स पे बना सकते हैं एंड आप जो नोटपैड प्लस प्लस है उन पे भी अपना जो पीएचपी का जो प्रोजेक्ट्स है वो बना सकते हैं। सपोज मान लो फॉर एग्जाम्पल आप एंड्रॉइड को सिलेक्ट करते हैं तो आप एंड्रॉइड स्टूडियो में अपना प्रोजेक्ट कोड कर सकते हैं, उसके अलावा जो वी एस कोड है उसमें भी आप बना सकते हैं एंड आप विजुअल स्टूडियो है उस पर भी अपना जो एंड्रॉइड का प्रोजेक्ट है उसको कंप्लीट कर सकते हैं। उसके बाद सपोज मान लो आपने जो पाइथन का प्रोजेक्ट सिलेक्ट किया है, पाइथन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को सिलेक्ट किया, तो आप इंटेलिजे हो या तो विजुअल स्टूडियो हो या तो वी एस कोड हो, तो उन पे आप उनका होना आवश्यक है। कोई भी एक कोई भी जो प्रोजेक्ट्स आप बनाते हैं तो उसको कोड करने के लिए एक आपके पास उसका जो एडिटर है, जो आईडी टूल्स है, उसका होना आवश्यक है। उसके बाद होता है एक डेटाबेस टूल्स, एक डेटाबेस टूल्स का भी होना आवश्यक है। तो उसके बाद नेक्स्ट जो है हम बात करें एसक्यूएल सर्वर यानी कि डेटाबेस टूल्स के बारे में, क्योंकि दोस्तों जब भी आप डेटाबेस बनाएंगे तो कोई एक जो सर्वर है उसका आप सिलेक्ट करेंगे, तो जो मैक्सिमम यूज होने वाला सर्वर है वो है एसक्यूएल सर्वर है। उसके अलावा जो एम एस एसक्यूएल सर्वर है, माई एसक्यूएल सर्वर है, नो एसक्यूएल सर्वर है, उसके अलावा मोंगो डीबी भी है। तो इनमें से कोई भी आप एक जो डेटाबेस टूल्स के बारे में जो डेटाबेस टूल्स है उनका यूज़ कर सकते हैं। एंड आप अगर पी एच पी पे अपना प्रोजेक्ट्स बना रहे हैं तो वहाँ पे आपको अलग से सर्वर मिलेगा, जैम्प सर्वर है, उसके अलावा वेम्प सर्वर है, जिसमें आप पी एच पी माई एडमिन पे माई एस क्यू एल पे अपना जो डेटाबेस है उसको कंप्लीट कर सकते हैं। उसके अलावा जावा है तो जे डी बी सी भी अलग से है एंड एस क्यू एल सर्वर भी अवेलेबल रहता है। तो कोई एक आपको जो डेटाबेस सर्वर है उनको सिलेक्ट कर लेना। ज़्यादातर दोस्तों मैक्सिमम जो प्रोजेक्ट्स होते हैं उनमें एस क्यू एल सर्वर का यूज़ होता है। उसके अलावा नेक्स्ट जो लास्ट का हमारा पॉइंट था सिलेक्ट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, यानी कि अपने हमारा जो फर्स्ट पॉइंट क्या था कि हम प्रोजेक्ट्स की जो कैटेगरी है उसको सिलेक्ट करेंगे, उनमें से हम फाइंड करेंगे कि या तो हम वेबसाइट बनाएंगे, वेब एप्लीकेशन, या तो डेस्कटॉप एप्लीकेशन बनाएंगे, कोई एक software कंप्लीट करेंगे, या फिर हम मोबाइल एप्लीकेशन बनाएंगे जिसमें हम या तो जावा या तो पाइथन या तो हम कोटलिन का यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा हम या तो गेमिंग बनाएंगे एंड या फिर मशीन लर्निंग पे अपना प्रोजेक्ट बनाएंगे। फॉर एग्जांपल के थ्रू हमने देखा कि हमने एक जो वेब एप्लीकेशन सिलेक्ट की जिसमें उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट हमारे जो प्रोजेक्ट्स की डेफिनेशन है उसको हमने सिलेक्ट करनी है, तो वहाँ पे कोई एक अच्छी सी जो डेफिनेशन हमने सिलेक्ट कर ली। उसके बाद जो भी आप टेक्नोलॉजीज पे काम करना चाहते हैं तो उस टेक्नोलॉजीज पे जो software है उनका इंस्टॉल होना आवश्यक है। तो हमने सपोज मान लो हम A S P dot net पे अपना प्रोजेक्ट्स बना रहे हैं तो हमें विजुअल स्टूडियो को इंस्टॉल कर लेना है, उसके अलावा जो एसक्यूएल सर्वर है उनको भी इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट जो पॉइंट होता है वो होता है प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, यानी कि सपोज मान लो हम A S P dot net पे अपना प्रोजेक्ट्स बना रहे बनाएंगे तो वेब एप्लीकेशन है तो हम सी शार्प डॉट नेट का यूज़ हमें करना पड़ेगा। तो वो रही हमारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, क्योंकि दोस्तों या तो आप जावा में अपना प्रोजेक्ट बना सकते हैं, सी शार्प डॉट नेट में भी बना सकते हैं, पाइथन में बना सकते हैं, पी एच पी पे बना सकते हैं। उसके अलावा जो रिएक्ट जे एस है, जावा स्क्रिप्ट है, कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हो तो उन उन पे आप अपना प्रोजेक्ट है उसका वर्क कंप्लीट कर सकते हैं। लेकिन वो दोस्तों डिपेंड करता है कि आपकी जो प्रोजेक्ट की कैटेगरीज क्या है। वेब एप्लीकेशन है तो वो ज़्यादातर या तो सी शार्प डॉट नेट पे आप बनाओ या तो जावा पे बना सकते हैं या पी एच पी पे बना सकते हैं, उसके अलावा रिएक्ट पे भी आप बना सकते हैं। सपोज मान लो software एप्लीकेशन है तो उसके लिए जो बेस्ट रहता है जो वी बी डॉट नेट है, उसके अलावा सी शार्प डॉट नेट है, जावा है, तो software के लिए बेस्ट ऑप्शन है। उसके अलावा मोबाइल एप्लीकेशन आप बना रहे हैं तो उसमें आप एंड्रॉइड का यूज़ कर सकते हैं, कोटलिन का यूज़ कर सकते हैं, उसके अलावा जो पाइथन का भी यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा सपोज मान लो आपको एक गेमिंग बना रहे हैं तो आप जावा में अपनी गेमिंग बना सकते हैं, सी शार्प पे अपनी गेमिंग बना सकते हैं, उसके अलावा एंड्रॉइड पे अपनी गेमिंग बना सकते हैं। तो कोई भी जो <clears throat> उसके रिलेटेड जो टेक्नोलॉजीज है उनको आप सिलेक्ट कर सकते हैं।
उसके अलावा दोस्तों जैसे हमने कोई एक जो टेक्नोलॉजी सिलेक्ट कर ली उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट ऑप्शन बचता है कि हमें प्रोजेक्ट्स का जो एक मॉड्यूल को सिलेक्ट कर लेना है एस के कोई एक मॉड्यूल को। दोस्तों एस के जो फोर्थ मॉड्यूल है वो मैक्सिमम यूज़ होने वाले है, जिसमें फर्स्ट वन रहता है जो वाटरफॉल मॉड्यूल रहता है, उसके बाद सेकंड वन होता है स्पायरल मॉड्यूल है, उसके अलावा इटरेटिव मॉड्यूल है एंड वी टाइप मॉड्यूल है। तो दोस्तों मैक्सिमम या तो वाटरफॉल मॉड्यूल पे वर्क होता है या तो स्पायरल मॉड्यूल पे वर्क होता है। उसके अलावा आपको एक मान लो कोई प्रोजेक्ट है तो क्या कैसे कंप्लीट करेंगे, तो उसमें तीन पार्ट्स मेन होता है। एक होता है जो डिजाइनिंग का, उसके बाद होता है कोडिंग का एंड उसके बाद होता है डेटाबेस का। तो आपको फर्स्ट ऑफ ऑल अपनी जो डिज़ाइनिंग कंप्लीट करके जाना है, उसके बाद उसके रिलेटेड लॉजिकली जो कोडिंग होती है उसको कंप्लीट करना है एंड आपको उसके रिलेटेड जो डेटाबेस है उसको कंप्लीट बनाना है, डेटाबेस के टेबल्स को बनाना है एंड डेटाबेस के साथ कनेक्टिविटी करके हमें क्वेरी को फायर करना है, जिसमें हम डेटा इंसर्टिंग करेंगे, उसके बाद अपडेटिंग कर सकते हैं, सर्च कर सकते हैं, डिलीटिंग कर सकते हैं। तो ये सारी जो फंक्शनलिटीज है उनका हम यूज़ प्रोजेक्ट्स में करेंगे। दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम प्रैक्टिकली है वो बताएंगे कि कैसे जो प्रोजेक्ट्स को प्रैक्टिकली हम स्टार्ट कर सकते हैं एंड एक हम ASP.NET का प्रोजेक्ट है उसको हम कंप्लीट करेंगे, जिसमें हम स्टार्टिंग के ले लेके एंडिंग तक जो डिजाइनिंग से लेके जो लास्ट तक जो कोडिंग है उसके बाद डेटाबेस तक पूरा प्रोजेक्ट है वो कंप्लीट करेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो एंड कमेंट करो। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल Techno Silentstudy को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ दोस्तों हमारे चैनल Techno Silentstudy को सब्सक्राइब कर दीजिएगा एंड बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि जब भी न्यू वीडियो अपलोड हो तो उसकी नोटिफिकेशन बहुत ही जल्द आपको मिल जाए। दोस्तों बहुत जल्द मिलेंगे एक न्यू वीडियो में एक न्यू टॉपिक के साथ। थैंक यू दोस्तों, धन्यवाद दोस्तों।